Hello students, very good evening. क्या हाल चाल है आप सभी के? सारे के सारे स्टूडेंट्स तैयार हैं क्या आज केमिस्ट्री का एक नया चैप्टर शुरू करने के लिए? हालांकि तैयार तो हैं, लेकिन मेरे को कल ही बोल रहे थे कि सर टेस्ट मत लो संडे को, अभी मत लो, थोड़े से दिन दे दो रिवाइज करने के लिए, थोड़ा हमको पढ़ना है, थोड़े हमारे डाउट्स हैं। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, चलो आप थोड़ा सा समय ले लो और कल हम लोग एक डाउट सेशन रखेंगे छोटा सा अपन एप्लीकेशन पर। तो वहां पर जो भी स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं उनको जो डाउट्स हैं वो पूछ लेंगे मेरे से बातचीत करके, ऐसा अपन सोच रहे हैं, विचार कर रहे हैं। और उसके अलावा टेस्ट फिर ठीक है, जैसा आप लोग बोले थोड़े दिनों बाद रखेंगे ऑब्जेक्टिव टेस्ट, तब तक आप थोड़ा सा उसको रिवाइज कर लो चैप्टर को, और फिर उसके बाद हम लोग सब्जेक्टिव टेस्ट रखेंगे। बाकी आज नए चैप्टर में आपका स्वागत है। तो देखो, सबको सबसे पहले क्या करना है, सबको सबसे पहले तो वीडियो को लाइक करना है, फिर वीडियो में कमेंट करके बताना है कि कैसे लग रहे हैं आपको वीडियो, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, पढ़ाई में इंटरेस्ट जाग रहा है कि नहीं जाग रहा है। आज थोड़ी अपन बचपन की यादें ताजा करेंगे, जो बातें अपन नाइन्थ क्लास में एक बार के लिए कर चुके हैं वो हम लोग आज वापस से थोड़ी सी बातें करने वाले हैं। तो सभी स्टूडेंट्स का दिल से स्वागत। यहाँ पर चैट है मेरे सामने खूब सारी बड़ी बड़ी, उसको अभी लेंगे थोड़ी सी देर में। पहले अपन टॉपिक शुरू करते हैं, चैप्टर के बारे में मैं थोड़ा सा आपको बताता हूँ और फिर बढ़ेंगे आगे इसी तरह से। तो चैप्टर का नाम है परमाणु की संरचना। तो आप लोग पढ़ के जो आए हो इतिहास में, छोटे थे जब आप, तो क्या पढ़े थे? परमाणु का थॉमसन का मॉडल, तरबूज वाला मॉडल। फिर आप पढ़े होंगे कि रदरफोर्ड का मॉडल, कि रदरफोर्ड ने कैसा बताया कि परमाणु कैसा होगा। फिर आप लोग पढ़े होंगे कि भाई नील्स बोर जी थे, उन्होंने कुछ कुछ और बताया था कि नहीं ऐसे नहीं ऐसे होता है, ऐसे नहीं ऐसे होता है। अच्छा, फिर उसके बाद अगर मैं आज की तारीख में बात करूं तो आज हम समझते हैं क्वांटम यांत्रिकी मॉडल। अच्छा, क्वांटम यांत्रिकी मॉडल बोले तो क्वांटम मैकेनिक्स, भाई मतलब सुन के ऐसा लगता है कि कुछ बम फटने वाला है। तो ये जो है नाइन्थ में नहीं था, नाइन्थ में तो नील्स बोर बाबा तक का था थोड़ा सा, उसके आगे का नहीं था फिर हमारे पास में, अभी फिर उसके आगे का भी थोड़ा सा है हमारे पास में। तो आप सोच करके देखें कि एक इतनी छोटी सी चीज है जो हर चीज में है, आप में, मुझ में, हर चीज में जो भी मैटर आपको, जो भी पदार्थ आपको इस दुनिया में दिख रहा है उसमें परमाणु है, वो परमाणु से मिलकर के बना हुआ है। आप बोलेंगे नहीं नहीं सर आप तो कोशिका से मिलकर के बने। अरे नहीं, उस कोशिका को भी अंदर खोलो, उस कोशिका में भी जो कार्बन है, ये जो नाइट्रोजन है, जो पूरे पूरे यौगिक है ना, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम लोग पढ़ते हैं, हमारे शरीर में जो भी चीजें जिससे भी बनी हुई है, जैसे मान लो डीएनए जो है, वो डीएनए में भी जब अपन लोग अंदर जाते हैं तो क्या है उसमें, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ये और वो, ये सारी चीजें ही तो हैं उसमें। तो हम उस परमाणु की बात कर रहे हैं, इतने छोटे से परमाणु की, कि वो कैसे बना हुआ है, और आज हमें उसके बारे में इतना कुछ पता है कि ऐसे बना है, ऐसे बना है, ये ऐसे होता है, ये वैसे होता है। इतनी शानदार ये जो है एक अपने आप में गर्व करने की बात है इंसानों को अपने आप पर। तो अपन उसी सफर को शुरू कर रहे हैं और इस बार मेरा थोड़ा सा मन है कि आपके सफर को और थोड़ा सा रोमांचक बनाया जाए। शुरू करें, let's begin our today's class. तो यहां देखें सारे स्टूडेंट्स, ये हमारा चैप्टर का फ्लो होने वाला है, मतलब इस चैप्टर में मोटा मोटा हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग अवपरमाण्विक कणों की बातें करने वाले हैं। अवपरमाण्विक कण मतलब एक परमाणु के अंदर भी जो कण होते हैं उनको हम अवपरमाण्विक कण या सब एटॉमिक पार्टिकल बोलते हैं। इसको अंग्रेजी में बोलते हैं sub S U B sub atomic particle. फिर उसके बारे में ये सब एटॉमिक पार्टिकल में जैसे आज हम लोग इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन की चर्चा करने वाले हैं, फिर हम प्रोटॉन की भी चर्चा करेंगे, ठीक है, फिर हम थोड़ा बहुत न्यूट्रॉन की भी चर्चा करेंगे और फिर हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे। फिर उसके बाद हम परमाणु मॉडल की चर्चा करेंगे। तो परमाणु मॉडल में भी हम लोग किस किस की चर्चा करने वाले हैं, देखो बोर का परमाणु मॉडल भी है यहाँ पर हमारे पास में, और ये हाइड्रोजन परमाणु के लिए बोर का परमाणु मॉडल। हालांकि उससे पहले जैसे आज की ही क्लास में मैं आपको थोड़ा बहुत बेसिक जो हमारा प्लम पुडिंग मॉडल था थॉमसन बाबा का, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। मतलब सारा ही कुछ अपन कवर करने वाले हैं। ये एक मोटा मोटा हेडिंग्स है, जैसे बोर के मॉडल पर अपन गहराई से इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, जो हमने नाइन्थ में बिल्कुल भी नहीं पढ़ा था। मस्त एकदम शानदार। अच्छा, परमाणु का क्वांटम यांत्रिकीय मॉडल, वो फिल्म देखी क्या तुमने, वो Ant Man and quantum world, पता नहीं क्या क्या ऐसे नाम रखते हैं वो लोग अपनी फिल्म का। वो क्वांटम वर्ल्ड में चले जाते हैं, छोटी दुनिया में चले जाते हैं। क्वांटम मतलब एक तरह से बहुत छोटे स्तर पर जब हम बात कर रहे हैं तो वो बहुत छोटे स्तर पर भी अपने आप में एक बहुत बड़ी दुनिया है, उसके अलग अपने नियम है, क्वांटम यांत्रिकी के अपने नियम है। जैसे हमारे यहाँ पे जैसे है ना कि धरती घूम रही है और ये सब कुछ हो रहा है, तो ये तो क्लासिकल मैकेनिक्स है हमारे पास में। ये इसके जो नियम है ना, ये क्वांटम मैकेनिक्स में नहीं लगते, वो हाँ अलग चलता है थोड़ा सा सीन। मेरे को तो आज तक पल्ले नहीं पड़ा कि भाई चल क्या रहा है क्वांटम यांत्रिकी में, बस चल रहा है। आपके साथ में भी ऐसा होगा, पढ़ाऊंगा जब आपको थोड़ा सा समझ में आएगा कि इलेक्ट्रॉन कहाँ होता है कहाँ नहीं होता है, प्रोबेबिलिटी होती है, और फिर अलग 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 जो हमारे पास में साइंटिस्ट लोगों के बातें आई सुनने में, तो तुम्हारा खोपड़ा मैं पूरा खराब करने वाला हूँ इस चैप्टर में, तो बिल्कुल तैयार रहना, मजा आने वाला है बहुत ज्यादा। अच्छा, परमाणु का क्वांटम यांत्रिकीय मॉडल भी हमें इसमें समझना है की और, और उसका मतलब कैसे वहां तक पहुंचे और क्या है क्वांटम यांत्रिकी मॉडल, ये बातें समझेंगे। खैर अभी तो मैं कुछ भी बोलूंगा तो आपको ऐसे कोई बहुत ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा नहीं, तो वो तो पढ़ते जाएंगे, जब पढ़ते जाएंगे इसमें क्या है। तो आज की कक्षा में अपन क्या क्या करने वाले हैं, थोड़ा बहुत पुरानी की चर्चा करने वाले हैं, पुरानी बातें करेंगे, पुरानी यादें ताजा करेंगे आपकी। उसके बाद हम लोग पदार्थ की वैद्युत प्रकृति की चर्चा करने वाले हैं कि भैया विद्युत धारा का प्रवाह क्यों होता है। बहुत बहुत सिंपल सा, बहुत जेन्युइन सा क्वेश्चन है। अच्छा, फिर उसके बाद हम लोग इलेक्ट्रॉन की खोज या कैथोड किरण नलिका के बारे में पढ़ने वाले हैं। ये आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। बाकी तो मुझे नहीं लगता कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई और इंपॉर्टेंट है, लेकिन हाँ ज्ञान तो बढ़ा ही रहा है ना, बाकी जो भी हम लोग पढ़ेंगे। तो इलेक्ट्रॉन की खोज कैसे हुई है, ये अपने आप में एक शानदार एक इसके पीछे एक एक्सपेरिमेंट है, उसको समझेंगे। और फिर थॉमसन का परमाणु मॉडल, वो तो पता है आप लोगों को, लेकिन आज मैं आपको उसके बारे में एक दो बातें और फिर से बताने वाला हूं। तो आज शुरू करते हैं फटाफट, अपन अपनी चर्चा को शुरू करते हैं।
एक टॉपिक करवा के फिर मैं आपकी चैट लूंगा, आपसे थोड़ी सी बातें करूंगा। तो यहां देखें क्या है हमारे पास में, डाल्टन द्वारा 1808 में दिए गए परमाणु सिद्धांत के अनुसार। तो डाल्टन जो हमारे वैज्ञानिक हुए हैं, इन्होंने यार बहुत खून पिया है हमारा, सच बताऊं मैं तुमको। <laughs> डाल्टन अपन पढ़ के आए हैं फर्स्ट चैप्टर में भी, डाल्टन का परमाणु सिद्धांत अपन पढ़े हैं। तो वो क्या किए थे, पांच छह जो पोस्टुलेट्स उठा करके एक साथ दे दिए थे कि जो पदार्थ है वो छोटे छोटे अविभाज्य कणों से मिलकर के बना हुआ है। फिर वो बोले कि किसी एक ही पदार्थ के जो कण होते हैं वो आपस में एक जैसे होते हैं, उनकी प्रकृति जो है वो एक जैसी होती है। तो ऐसे ऐसे करके उन्होंने उसमें द्रव्यमान संगठन का नियम भी उसमें घुसा दिया था उन्होंने, स्थिर अनुपात का नियम भी उसमें ही फिक्स कर दिया था उन्होंने। मतलब उन्होंने काफी सारे पॉइंट्स मेंशन कर दिए थे, मोटी मोटी बात यह है। तो आप चाहो तो उसको जाके वापस पढ़ सकते हो। बट मोटा मोटा जो पॉइंट हमारे लिए यहाँ पर चक्कर खिलाने वाला है ना, वो ये है, उन्होंने बोला था कि पदार्थ जो है अविभाज्य कणों से मिलकर बना हुआ है। अविभाज्य मतलब ऐसे कणों से मिलकर के बना हुआ है जिनके और ज्यादा टुकड़े टुकड़े नहीं हो सकते। क्लियर हो गया सबको? सबको लग भी यही रहा था, मतलब केवल इनका गलती नहीं थी। आप समझो ये बात हो रही है सन 1808 की, मतलब हम जिस साइंस की पढ़ाई करते हैं ना, खास करके मैं आपको बता रहा हूं, ये हम लगभग पिछले 300 सालों की ही पढ़ते हैं। उससे पहले एज सच कोई डिस्कवरी नहीं हुई थी मानवता के इतिहास में। आप समझिए, अगर आज से आप 700-800 साल पहले चले जाएं, बादशाह अकबर का दरबार लगा हुआ है, एक तरफ भैया बीरबल जी बैठे हैं, एक तरफ उनके जो आठ रत्न हैं और बैठे हैं, पूरा दरबार लगा हुआ है, वहां आप एक जलता हुआ बल्ब लेकर के पहुंच जाओ, थॉमस एल्वा एडिसन बाबा वाला, ओ आप ही भगवान घोषित कर दिए जाओगे। मतलब आपको चमत्कारी पुरुष बना देंगे, चमत्कारी जो महिला है बना देंगे, आपके सामने सभी ऐसे सर झुकाएंगे, बोलेंगे यही तो देवता है, यही तो ऊपर से पधारे हैं साक्षात। तो कहने का मतलब मेरा यह है कि इतने समय तक भी इतने सारे इन्वेंशंस नहीं हुए थे। औद्योगिकीकरण हुआ, इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, हॉस्पिटल्स बने, अलग-अलग उपकरण बने, बहुत सारी रिसर्चेज हुई, इंसानों की पॉपुलेशन ने ऐसे स्पाइक किया है कि आज हम लोग धरती पर 800 करोड़ लोगों के आसपास जनसंख्या बना करके बैठे। तो पिछले 200-300 सालों का ही है सारा किया धरा। उससे पहले भी, मतलब जैसे आप हमारी बुक में चेक करोगे ना तो लिखा हुआ है 400 बीसी, 400 बीसी क्या मतलब है इसका? ये है हमारे पास में बिफोर क्राइस्ट, कि 400 ईसा पूर्व, क्या पढ़ते हैं इसको हिंदी में हम लोग, 400 ईसा पूर्व, मतलब ये समझ लो ये जो हमारे ईसा मसीह है ना उनका बर्थडे, यहाँ पे जीरो पे उनका मान लो बर्थडे है। किसका बर्थडे है? ईसा मसीह जी का बर्थडे है। यहाँ पे मान लो आज ये कितना चल रहा है हमारा 2023, ठीक है, 2023-24 वाले सेशन में हम लोग सत्र में हैं, तो 2023 चल रहा है यहाँ पे। अब यहाँ से पीछे आए तो यहाँ तक तो 2023 साल तो ये हो गए, फिर इससे पीछे 400 साल और चले गए। जैसे मान लो ये 100 साल, ऐसे मान लो ये 200 साल, है ना, ऐसे मान लो ये 300, और ऐसे ही मान लो ये हमारे पास में यहाँ पे 400। तो टोटल कितना साल पहले हो गया, 2023 और 400, तो कितना हो गया, लगभग 2400 साल पुरानी बात है। 2400 साल पहले भी ऐसे ऐसे दुनिया में लोग हुए हैं जो ऐसे बैठते थे और उनको दार्शनिक बोलते थे। वो दूर का देख रहे होते थे। क्या देख रहे होते थे? सोच रहे होते थे। वो सोच रहे होते थे कि यार हर चीज पे सोचते थे, वो गणित पे सोचते थे, वो भगवान है कि नहीं है सोचते थे, वो मिट्टी काहे से बनी है, हम काहे से बने हैं, हम जिंदा क्यों होते हैं, हम मरते क्यों हैं, वो हर सवाल पे सोचते थे। क्योंकि साइंस का मतलब क्या है, एक तरह से सवाल और जवाब, सवाल और जवाब। मतलब हर जो इन्वेंशन हुई है, डिस्कवरी हुई है, वो आवश्यकता के आधार पर हुई है, सवालों के आधार पर हुई है। सवालों के आधार पर हमको पता चला है कि ऐसा क्यों है, ऐसा क्यों नहीं है, वैसा क्यों है। कहने का मतलब यह है, तो उनमें से एक हमारे भारत के, क्या कहेंगे आप, साइंटिस्ट कह लीजिए, दार्शनिक कह लीजिए, महर्षि कणाद जिनका नाम है। तो हमारे, आप देखोगे ना, पुराने जमाने के इस तरह के जो साइंटिस्ट भी थे ना, उनको महर्षि बोलते हैं हम लोग, ऋषि। तो आप समझ सकते हैं हमारे यहाँ पर वैज्ञानिक शब्द काम में नहीं लेते थे वो लोग, वो महर्षि महर्षि काम में लेते थे, ऋषि महर्षि ऐसे ऐसे करके। तो एक महर्षि हुए थे कणाद, उन्होंने बताया था कि हाँ जो कण है, जो पदार्थ है, वो क्या है, छोटे छोटे से ऐसे कणों से मिलकर के बना हुआ है जिसके और टुकड़े नहीं कर सकते, और उसी को आज की भाषा में हम लोग परमाणु या Atom बोल रहे हैं। और सिर्फ ये ही नहीं, ये महर्षि कणाद तो चलो भारत के थे, काफी वर्ष पूर्व इन्होंने ये बातें बताई थी। और इसके अलावा जो है हम कहते हैं यूनान के हमारे पास में और भी लोग थे, उन्होंने भी ऐसे ऐसे कुछ दार्शनिकों ने ये चीजें बताई थी काफी साल पहले। लेकिन देखो उनका ना कोई भी एक्सपेरिमेंटल बेस नहीं होता था। कहने का मतलब यह है कि कोई एक्सपेरिमेंट पर बात नहीं होती थी, बात होती थी थ्योरी में, हवा में, ऐसे कि हाँ कैसे बोले, आपको कैसे पता, बोले देखो ये लो मिट्टी, हाँ ये लो मिट्टी, तो बोला इसका एक कण लो, बोले हाँ ले लिया, इसको तोड़ो और तोड़ो और तोड़ो और तोड़ो, तोड़ते ही जाओ। आप इसको तोड़ते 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 एक ऐसे कण पे पहुंच जाओगे जिसके और टुकड़े नहीं होंगे, वही जो है वो है हमारा कण है, वही हमारा परमाणु है। अच्छा, परमाणु को तोड़ते भी हैं हम लोग तो क्या आता है, परम अणु, मतलब परम अणु मतलब छोटा, तो परम छोटा, सबसे छोटा, ऐसे ये समझ लो कि उसके और टुकड़े नहीं होंगे। अच्छा, इंग्लिश में शब्द क्या दिए थे, Atom दिए थे, वो डेमोक्रिटस और एक और कोई व्यक्ति थे, तो वो Atom शब्द काम में लिए थे। ए का मतलब नहीं, टम का मतलब टुकड़े, मतलब ऐसी चीज जिसके टुकड़े नहीं कर सकते, उनकी भाषा से है शब्द, ग्रीक से है कि जो भी भाषा है उनकी। तो यूनान उस तरफ की संस्कृति रही जहां पर काफी सारे इनके विचारक और पाश्चात्य जगत के वैज्ञानिक हुए हैं। तो अभी हम कह रहे हैं कि फिर 1808 में आते आते इन्होंने थोड़ा और वैज्ञानिक तरीके से उसी परिभाषा को दिया। अब ये इनका भी जो पूरा का पूरा सिद्धांत थे उनमें खास करके ये वाला जो हमारे पास में स्टेटमेंट था, ये कोई प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट पर तो बेस्ड था नहीं। इन्होंने ऐसा तो देखा तो नहीं था कि हाँ मैंने परमाणु देखा है, उसको तोड़ने की कोशिश की थी मैंने हथौड़े से, नहीं टूटा था, ऐसा तो था नहीं कभी भी। तो इन्होंने कहा यार ऐसा तो होता ही होगा ना, ये तो बहुत लगता भी है कि हाँ ऐसा सही होगा, इसमें गलत क्या है कि बहुत छोटा सा एक कण है जिसके और टुकड़े नहीं हो सकते। अब 1808 में क्या हुआ कि है ना, ये जो इन्होंने स्टेटमेंट दिया था ये बाद में थोड़ा थोड़े समय बाद में गलत साबित हो गया। गलत साबित हुआ क्योंकि कुछ प्रश्नों के उत्तर नहीं मिल सके। क्या प्रश्न थे जिनके उत्तर नहीं मिल सके? तो आप देखोगे जैसे कि एक प्रश्न था कि कांच या एबोनाइट की छड़, आपने एक कांच की छड़ ली, ठीक है, कांच की छड़ ली, छड़, ये कांच की छड़ है मान लीजिए आपके पास में, और इसमें हमें क्या लेना होता है, बिल्ली की खाल, बिल्ली का फर, बिल्ली के ऊपर जो बाल उगे रहते हैं वो, तो बिल्ली जिंदा पकड़ लेना तुम तो उसके ऊपर रगड़ लेना उसको। ये मान लो बिल्ली की खाल है आपके पास में, तो इस पे रगड़ा इसको, तो दोनों आवेशित हो जाते हैं। आवेशित होने का क्या मतलब है, तुम बिल्ली की खाल तक मत जाओ इतना दूर, तुम एक काम ये बचपन से कर चुके हो, क्या करो, गुब्बारा ले, गुब्बारा फुलाओ उसको, दीवार पे चिपका दे, चिपक जाता है। अच्छा, उसके अलावा हम ऐसे कंघे से ऐसे सलमान खान की तरह बाल बनाते हैं, फिर उससे क्या करते हैं हम लोग, ऐसे लेते हैं कंघे को, कागज के टुकड़े कर लो छोटे छोटे, उसके पास ले जाओ, चिपक जाते हैं उस पर। तो यहाँ पे कुछ आवेशित आवेशित चल रहा है। जैसे मान लो मैंने ऐसे कंघे से ऐसे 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 किया तो उस पर कोई इलेक्ट्रॉन आ गए, मान लो ऐसा कर लो, और जो कागज है वो धनावेशित है थोड़े से, तो वो उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं, चिपक जाते हैं। तो विपरीत आवेश क्या करते हैं, आकर्षित कर लेते हैं एक दूसरे को। तो इस तरह से कुछ कुछ हमें देखने को मिलता है। यहाँ बहुत सिंपल है ना, चिंगारियां विंगारियां अपन ने देखी हैं कि वो जो अपन घर में सर्दी में सोते हैं, रजाई ओढ़ के खिचुक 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 चिंगारियां निकलती हैं। तो एक चीज से दूसरी चीज में कुछ जा रहा है, दूसरी से पहली में कुछ जा रहा है। भाई आवेश तो कैसे हो रही है कोई चीज, क्या यहां से यहां कुछ जा रहा है या यहां से यहां कुछ जा रहा है? या आप प्लास्टिक की कुर्सी पर बैठते हैं तो प्लास्टिक की कुर्सी पर ऐसे जब हम हाथ रखते हैं तो ऐसे नहीं कभी कभी लगता है ये जो बाल है हाथ के खड़े हो जाते हैं, ऐसे ऐसे अलग वो महसूस होता है कि कुछ कुछ इन बालों को खींच रहा है अपनी तरफ, ऐसे करते हैं तो हम लोग, कोई भूत वूत तो नहीं है इस कुर्सी पर, तो भूत वूत नहीं होता है। अच्छा झटका लगाया कभी, ये मस्त है, मैं सोच रहा हूँ कल परसों निखिल सर के साथ करके देखते हैं। हम बचपन में क्या करते थे, बड़ा मजा आता था, आप भी करके देखना। आज मेरे को बहुत मस्ती करने का मन कर रहा है।
मस्ती क्या है कि मान लो आप एक कुर्सी पर बैठे और उसके पीछे लकड़ी की, ओ, प्लास्टिक की कुर्सी है और आपने पैर ऊपर करके बैठे हो और कोई आपको है ना पीछे टावल से मार रहा है, तो होता क्या है, आवेश जो उस कुर्सी में से है आपके शरीर में चले जाते हैं। अब अगर कोई इंसान आपके पास में आया जो जमीन पर खड़ा है और उसने आपको टच किया, वो जमीन से संपर्क में है, उसने आपको टच किया, तो आपके शरीर से जो आवेश है ना ठक करके उस इंसान के शरीर में जाएंगे और वो जमीन की तरफ जाने की कोशिश करेंगे, तो क्या होगा, करंट लगेगा जोर से। तो ऐसा बहुत किया है हमने। तो यहां पर क्या हो रहा है, आवेश का स्थानांतरण हो रहा है। तो अब सवाल ये पैदा हो गया, इनसे पूछा गया कि भाई आप एक बात बताओ कि फिर ये जा क्या रहा है, क्या ये परमाणु एक उसमें से दूसरे उस पर जा रहा है क्या, एक पदार्थ से दूसरे पदार्थ पर? इनसे पूछा हमारे डाल्टन भाई साहब से, बोले आप कह रहे हो कि परमाणु को तोड़ तो सकते नहीं, तो इसका मतलब ये होना चाहिए कि जो परमाणु है इसके यहां जा रहे हैं या इसके परमाणु यहां आ रहे हैं, और अगर ऐसा हो तो फिर इनके द्रव्यमान में सिग्निफिकेंट चेंज आना चाहिए। एक लॉजिक मार रहे हैं अपन, बात तो सही है ना कि अगर परमाणु यहां से यहां, यहां, यहां फिर यहां से यहां पर आए तो इनके द्रव्यमान में चेंजेस आएंगे, एक का बढ़ेगा एक का कम होगा, साफ बात है, इसमें कौन सा दिमाग लगाने वाली बात है। और अगर मान लो ऐसा नहीं है तो परमाणु के अंदर की कोई चीज जा रही होगी उस पर। अब अगर ऐसा है तो फिर डाल्टन बाबा का थ्योरी गलत हो गई कि फिर अविभाज्य कैसे हुआ परमाणु, जब परमाणु के अंदर की चीज जा सकती है तो फिर अविभाज्य कैसे हुआ। समझे सब जने इस बात को? तो ये ऐसे सवालों के जवाब कुछ एक के नहीं मिले। तो हम कह रहे हैं फिर 19वीं शताब्दी में, मतलब 1800 से लेकर के 1900, 1899 ऐसा मान लो आप, तो हम कह रहे हैं 19वीं शताब्दी में कुछ वैज्ञानिकों ने इस पर कार्य किया। तो कौन से कौन से वैज्ञानिकों का नाम आएगा अपनी पढ़ाई में? तो एक आएगा जे जे थॉम्सन बाबा की जय हो, और एक आएगा ई गोल्डस्टीन, फिर आएगा हमारे पास में रदरफोर्ड बाबा। रदरफोर्ड बाबा को कौन नहीं जानता है, चैडविक भाई साहब, जिन्होंने न्यूट्रॉन के बारे में हमको खोज करके बताई, न्यूट्रॉन की खोज काफी देर से हुई थी। और फिर नील्स बोर अंकल, तो इनका बोर का जो सिद्धांत हमको दिया इन्होंने, पॉस्टुलेट्स दी थी, जिसमें वो है ना टू एन स्क्वायर याद होगा, वो चीज वापस पढ़ेंगे अपन कि वो कहां से आई टू एन स्क्वायर और क्या माथा फोड़ी, सारी अपन डिटेल में करेंगे इस साल। तो यहां तक I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम लोग एक बार वैद्युत प्रकृति के ऊपर चर्चा करेंगे पदार्थ की। एक बार मैं चैट देख लूं कि हमार कितने बच्चे जो हैं हमार कक्षा में आ चुके हैं। तो यहां पर दुख हुआ हमको जान करके कि यहां पर चैट कहाँ होती है, बताइए। यहां तो चैट का ही ऑप्शन ना है। इतने महंगे महंगे डिवाइसेस हैं लेकिन हमारे पास चैट का ऑप्शन नहीं है। बताइए भैया जी क्या करें हम, कहाँ जाएं? अरे तू भी चल जा। हमार Learn and Share, हम्म, यहाँ उम्मीद है हमको कि यहाँ हमें चैट मिल जाएगी। हम्म, बहुत बढ़िया। हम्म, प्रियांशु पाल, आदित्य सिंह राजपूत, न्यू स्टूडेंट आरा बिहार से बेटा जी स्वागत है। और टैबलेट बेटा एप्पल का है, एप्पल सेव कंपनी, कटा हुआ एप्पल। राधे राधे अवनीत, थोड़ा सा नाम लेंगे हम, है ना, स्टूडेंट्स के पहली क्लास है आज हमारे सेकंड चैप्टर की। Suraj Kumar Bairwa, very good evening. Ajay Gupta, Brijesh Yadav, ये क्लास पिछले साल पढ़ाई थी ना बेटा, हर साल पढ़ाना होता है हमको, तो हमारा तो जिम्मेदारी है। ब्रजेश यादव, पुष्पेंद्र वर्मा, मनीषा कुमारी, गुरफान, गुफरान आलम। अरे इतना शानदार केमिस्ट्री है, समझ में क्या दिल में उतरेगा। ऐसे कॉन्फिडेंस लाने का सबसे पहले अपन पढ़ा रहे हैं, समझ में ना आया हो कैसे सकता है। Aastha Dev, S K gaming, Gaurishi, Dilip Kumar Singh, PBH gaming, ओहो हो। और यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं यार। Krishna king, Mukesh Kumar, thank you so much बेटा जी। Damodar Gupta, Ravish Kumar, thank you so much. Manish Namdev, Bharat Sharma, Bharat Sharma, Priya Yadav, Shalini Yadav, Rakesh, Guddu Lal, Sachin Kumar, Babban Kumar, Shweta Sanatani, Prerna Saini, Anand Jha, Pramod Singh Kushwaha, Ankit Yadav, hmm, Kashish, very good evening Peter Parker बेटा। हम्म, मेरा चैप्टर वन का बैकलॉग हो गया है, एक दो चैप्टर चैप्टर से लिख है तो बेटा नहीं, लिंक तो ऐसे तो नहीं है, लेकिन आप लोग अगर एक एक चैप्टर पढ़ के अगर आप बैकलॉग क्लियर क्रिएट कर लोगे तो आगे फिर कैसे मैनेज करोगे। तो अभी तो बैकलॉग होना ही नहीं चाहिए, अभी तो शुरू किया है अपन ने। हाँ दस चैप्टर हो गए होते अपने, तब आप कह रहे होते कि सर वो एक चैप्टर का बैकलॉग है, मैं कहता कि चलो कोई बात नहीं, एक तो हुआ है उसमें भी बैकलॉग है, तो ऐसा नहीं, थोड़ा मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। हमने साइंस ली है तो ये तो जानकर मानकर ही ली है कि साइंस मुश्किल होती है। और मैं आपको इस चैप्टर का सच सच बता दूं कि ये चैप्टर बहुत ही भारी चैप्टर है। हालांकि मैं पढ़ाऊंगा तो एकदम स्मूथ कर दूंगा चीज़ों को, लेकिन इस चैप्टर को बड़ा है चैप्टर, थोड़ा पढ़ने में टाइम लगेगा, थोड़ा समय देना पड़ेगा। तो आप लोग प्लीज़ कुछ कुछ कंसेप्ट जो आगे आएंगे वो सच में भारी कंसेप्ट हैं और रिविजन भी अपने को कंटिन्यूअसली करते रहना पड़ेगा। तो आप लोग प्लीज़ क्लासेस को स्किप ना करें, मिस ना करें, तो जितना हो सके डेली का डेली कर लें क्लास, डेली का डेली एक बार आकर के क्लास जरूर अटेंड कर लें। लाइव नहीं देख पा रहे, रिकॉर्डेड देखें, जो करना है करें। और Learn and Share की अपनी एप्लीकेशन है, Learn and Share की अपनी एप्लीकेशन पर आप लोग जुड़ सकते हो अगर आप इस कोर्स में नहीं जुड़े हो तो। वहाँ पर इस चैप्टर के ये जो लिखे हैं ना, ये सारे नोट्स भी वहाँ पर अवेलेबल हैं, तो जब भी पढ़ने हो वहाँ पर आपके पास में अवेलेबल है नोट्स। और उसके अलावा क्वेश्चन आंसर जैसे हम लोग प्रैक्टिस करते हैं तो वो सारे एप्लीकेशन पर ही करते हैं। उसके अलावा अगर हम आपको एक्स्ट्रा कंटेंट देते हैं तो वो भी एप्लीकेशन पर ही मौजूद है, जिसमें कि नीट लेवल के क्वेश्चंस आपके पास मिलते हैं, टेस्ट सीरीज वगैरह आपको वहीं पर मिलती है। सब्जेक्टिव टेस्ट का भी इस बार व्यवस्था की गई है, तो हर एक चैप्टर का सब्जेक्टिव टेस्ट भी कराएंगे, तो वहाँ पर आप लोग की कॉपी आप लिख के भेजोगे, हम यहाँ से चेक करके भेजेंगे, तो आपको एनालिसिस होगा कि बोर्ड में भी कैसे लिखते हैं, कैसे मार्क्स हमारे को आते हैं, कैसे क्वेश्चंस वहाँ पर आते हैं। तो काफ़ी सारे फीचर्स हैं। डाउट ग्रुप्स का फीचर है कि कोई डाउट रह गए तो आप वहाँ पर भी भेज सकते हैं, डाउट्स भी वहाँ पर आपके सॉल्व हम लोग करते हैं। तो अब एक छोटी सी चीज़ मैं आप लोगों को ये बोलूँगा कि देखो, ये ऐप का जो फीचर है ये बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल है, और उसके अलावा Learn and Share परिवार के लिए भी हेल्पफुल है कि हमारी फैमिली और बड़ी हो, कोशिश यही है। तो उसके लिए जो है आप सभी का सपोर्ट, आप सभी का प्रेम जो है बना रहे। और तो और भाई सबसे जो इंपॉर्टेंट काम है, आप जितनों को Learn and Share के बारे में बता सकते हैं जरूर से बताएं, दिल से बताएं, ताकि औरों को भी पढ़ने में मजा आए। तो आ जाइए पदार्थ की वैद्युत चुंबकीय, ओ सॉरी, विद्युत प्रकृति, प्रकृति की ओर अपन चलते हैं। तो देखो 1830 में माइकल फैराडे ने दिखाया था कि जब किसी विद्युत अपघट्य में धारा प्रवाहित करते हैं तो उसमें रासायनिक परिवर्तन होता है। ये देखो माइकल फैराडे जो है ना, फिजिक्स में इनका ज्यादा नाम आप लोग पढ़ेंगे। ट्वेल्थ क्लास में माइकल फैराडे भैया आपका खून पीने वाले हैं बहुत ज्यादा। फिजिक्स में बहुत काम किया माइकल फैराडे ने, बहुत बहुत काम किया, आप ये मान करके चले। आज जो बिजली हमारे पास में है वो उसमें भी इनका योगदान है माइकल फैराडे का, तो फैराडे का बहुत ज्यादा योगदान है। तो माइकल फैराडे ने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसमें इन्होंने विद्युत अपघट्य से धारा प्रवाहित कराई थी और ये बताया था कि देखो इसमें भी कुछ कुछ केमिकल चेंजेस होते हैं। सन कब की बात है, 1830 की बात है। कैसे देखना बहुत सिंपल है। जैसे मान लिया हमने एक ऐसे वो ले लिया, पात्र ले लिया, इसमें पानी भर दिया अपन ने। अब इस पानी में हमने मिला दिया नमक, ऊपर से नमक डाला है, ये व्हाइट व्हाइट जो दाने हैं पूरे में फैल गए नमक के, नमक घुल जाता है क्योंकि बहुत अच्छे से। तो आप ऐसे मान लो कि पूरे में हमने क्या मिला दिया है, नमक मिला दिया है। तो हमारे पास में NaCl यहाँ पर हमने मिलाया है और दूसरा हमारे पास में पानी जो है सो है ही। तो अब ये जो NaCl है ना, इसको हम लोग वैद्युत अपघट्य कह रहे हैं। वैद्युत अपघट्य क्या होता है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइट। काम की चीज है, ट्वेल्थ में भी इसके बारे में पढ़ेंगे तो थोड़ा सा समझते चलेंगे। क्या है ये चीज है इलेक्ट्रोलाइट। कहाँ मेंशन करूं, यहां लिख दूं, यहीं लिख देते हैं चलो, इलेक्ट्रोलाइट।
लाइट। क्या मतलब होता है? ऐसी चीज है जो करंट पड़ने पर टूट जाती है। अगर इसको बिजली के झटके मारोगे तुम तो टूट जाएगी। हाँ अरे इंसान टूट जाता है तो चीज है, इसका क्या है। तो यहां समझे, इसको जब हम लोग इलेक्ट्रिसिटी देते हैं ना करंट में, आई से लिख रहा हूं यहां पे, आई माने इलेक्ट्रिसिटी करंट, तो क्या होगा, ये टूट जाता है। किसमें टूटता है? Na plus में और Cl minus में, ये दो चीजों में टूट जाता है। अब इसमें एक चीज आप नोटिस करेंगे, एक्वस अवस्था में, सूखे को क्या करंट मारोगे तुम, सूखा नमक पड़ा है जाके करंट मार रहे हो उसको, नहीं, पानी में मिला हुआ होना चाहिए। तो पानी में मिला के उसको करंट मारो तो क्या है, वो आपको टूटा फूटा हुआ दिखेगा। और सिर्फ इतना ही नहीं, पानी में तो ये वैसे ही टूट जाता है, करंट तो तुम छोड़ो, पानी में डालते हैं तो Na plus Cl minus वैसे ही अलग हो जाता है। अब हम कह रहे हैं कि वहां पर हमें कुछ कुछ और रासायनिक परिवर्तन भी देखने को मिलते हैं। कैसे रासायनिक परिवर्तन देखने को मिलते हैं उसको समझते हैं। तो यहां देखें सब जने कि हम कह रहे हैं, मान लीजिए यहां पर हमारे पास में क्या है, इलेक्ट्रोड्स हैं, इलेक्ट्रोड्स हैं। अच्छा, इलेक्ट्रोड क्या होते हैं, आप ये ध्यान रखो, एक पॉजिटिव होता है, एक हमारे पास में नेगेटिव होता है। टर्मिनल होता है, जैसे सेल होता है हमारे पास में, बैटरी जो होती है हम लाते हैं दस रुपए का सेल बाहर से, तो उसमें एक तरफ टोपी ऐसे बनी हुई होती है, उसमें प्लस लिखा हुआ होता है, एक तरफ नीचे सपाट होता है, माइनस लिखा हुआ होता है। तो वो दोनों इलेक्ट्रोड हैं, वो दोनों क्या है हमारे पास में, इलेक्ट्रोड है। तो यहाँ पर भी सेम ही चीज रहने वाली है, एक को मान लीजिए पॉजिटिव है, एक को मान लीजिए नेगेटिव है। बाहर ये बैटरी से जोड़ दिया अपन ने, उसको सेल से जोड़ दिया, तो एक को प्लस बोल दिया, एक को अपन ने माइनस बोल दिया। तो अब हमेशा ध्यान रखना कि ऐसा केस अगर है कि हमने बाहर से बैटरी जोड़ी है, तो उस केस में हम लोग प्लस वाले को क्या बोलते हैं, एनोड बोलते हैं। क्या बोलते हैं प्लस वाले को? एनोड। ये वाला सिरा आपका क्या है, एनोड, और ये वाला सिरा आपका क्या है, कैथोड। तो अब यहां पर सब जने ध्यान देंगे कि ये जब टूटा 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 एक परिंदा, तो Na plus जो है ये किसकी तरफ जाएगा, ये किसकी तरफ भागेगा, क्योंकि ये पॉजिटिव है ना, तो आप खुद सोच करके देखो ये माइनस की तरफ भागेगा, यहां पर माइनस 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 का राज चल रहा है, तो क्या होगा, Na plus इसकी तरफ जाएगा, इसकी तरफ जाएगा, जाकर के बोलेगा कि भैया आपके पास बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन है, मैं भूखा नंगा घूम रहा हूं, मेरे पास इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, प्लस हूं ना मैं तो, तो मेरे को आप एक इलेक्ट्रॉन दे देंगे क्या? तो बोलेगा हाँ ठीक है, अब तो आया है जब तो ले जाओ, इलेक्ट्रॉन क्या है, अब इसका चार्ज खत्म हो जाएगा इसके ऊपर से। तो यहां पर आप देखोगे कि हमारे पास में बाहर जो है एक पदार्थ इकट्ठा होने लग जाता है, जो कि क्या है हमारे पास में, सोडियम। और ये कहां पर हो रहा है, कैथोड पर, कैथोड पर। फिर इसके बाद अगर आप एनोड पर देखोगे तो एनोड कैसा है, पॉजिटिव है। तो एनोड पर कौन जाएगा, जो चीज नेगेटिव है, जिसने गलत काम किए हैं। <laughs> तो Cl minus जो है वो कहां जाएगा, इसके पास में, एनोड के पास में। अब इसके साथ में क्या है, प्लस प्लस प्लस, अंदर प्लस ही प्लस भरे हुए हैं सारे के सारे, सारे के सारे plus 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 भरे हुए हैं। तो क्लोरीन गया यहाँ पे, बोला भैया तुम प्लस हम माइनस, तो बोले क्या करें, बोले हमारे पास इलेक्ट्रॉन पड़ा हमारे सर पे, आप ले लो, आप प्लस हो, आपको जरूरत है। बोले हाँ चलो दे दो, ठीक है, हमारे को जरूरत है। तो अब आप यहाँ देखोगे सिंपल में कि यहाँ पर क्लोरीन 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 इकट्ठे हो जाएंगे, और हमें ऐसा देखने को मिलता है कि क्लोरीन इलेक्ट्रॉन दे तो देता है यहाँ पे, फिर क्लोरीन क्लोरीन आपस में जुड़ करके क्लोरीन गैस बना लेते हैं, सी एल टू गैस यहाँ पर फॉर्म हो सकती है। तो यहाँ पर हम लोग चाहें तो ऐसे देख सकते हैं कि मान लो ये बुलबुले बुलबुले बन रहे हैं और एक क्लोरीन गैस के बुलबुले, ऐसा मान सकते हैं आप लोग। मतलब मोटा मोटा हम आपको ये बताना चाह रहे हैं कि कुछ केमिकल चेंज हो रहा है, फैराडे हमको ऐसा बताना चाह रहे हैं। और यहाँ पर समझने की कोशिश कर रहे हैं होगा क्या कि जो इलेक्ट्रॉन है वो कहां से कहां जाएंगे। देखो इसने क्लोरीन ने इलेक्ट्रॉन किसको दे दिए, इस छड़ को दे दिए, एनोड को दे दिए, एनोड को दे दिए। अब एनोड यहाँ ये पॉजिटिव है ना, तो ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ खींचेगा, समझो इस बात को, इलेक्ट्रॉन्स यहाँ जाएंगे इस तरफ। और यहाँ पर क्या हो रहा है कि सोडियम ने, सोडियम ने इलेक्ट्रॉन मांगे ना, तो वो अंदर से चल के आ रहे होंगे इलेक्ट्रॉन, और इलेक्ट्रॉन यहां से इसने खींच लिए, सोडियम ने खींच लिए, तो इलेक्ट्रॉन इस तार में से चल रहे हैं। आप समझे इस बात को, इलेक्ट्रॉन इस तार में से चल रहे हैं, जो ये दे रहे हैं ना दान वान अंदर से ही जो सारा का सारा, कि इलेक्ट्रॉन्स का क्या हो रहा है, ट्रांसपोर्टेशन हो रहा है। इसका मतलब यार कोई ऐसी चीज है परमाणु में जो जा सकती है, जगह वगह अपनी छोड़ करके जा सकती है। तो ये इन्होंने माइकल फैराडे ने एक पॉइंट आउट किया कि देखो मेरे हिसाब से यहाँ कुछ हो रहा है, और इन्होंने क्या बताया कि देखो विद्युत कुछ सूक्ष्मतम इकाइयों से बनी है। देखो विद्युत के बारे में पता चल चुका था, विद्युत धारा के बारे में, विद्युत करंट जो है हमारे पास में उसके बारे में हमें पता चल चुका था। अगर आप देखेंगे कि बल्ब वगैरह के इन्वेंशन, तो वो उसी समय पर सारी बातें चल रही थी, 1830 की बात हो रही है हमारे पास में। तो विद्युत धारा हमारे पास में थी, इंडस्ट्रियलाइजेशन हमारे पास में हो चुका था, लेकिन हाँ अब भी ना हमें समझ नहीं थी बहुत गहरी कि ये विद्युत धारा क्यों बन रही है। इसीलिए तो हमने आपको पता है कि वो विद्युत धारा के बहने की दिशा भी प्लस से माइनस ले ली, जबकि असल में बहते इलेक्ट्रॉन से हमने मान लिया कि नहीं धनात्मक आवेश बहता होगा। तो विद्युत धारा के बारे में पता था, यहाँ तक कि आप उनके बारे में बेंजामिन फ्रैंकलिन के बारे में पढ़ते हैं तो वो तो कहते हैं कि वो ये चेक करना चाहते थे कि जो विद्युत धारा हमारे पास धरती पर है और वो जो विद्युत धारा ऊपर ऐसे बिजली कड़कती है क्या वो सेम है क्या। तो कहते हैं उन्होंने एक पतंग उड़ाई थी जिसको काइट एक्सपेरिमेंट बोलते हैं, वो उसमें लोहे का तार वार कोई लगा दिया था उन्होंने और वो करंट ऐसे नीचे उतार के देखा था तूफान वाले समय पे, और बोलते हैं हाँ उन्होंने वेरीफाई किया था कि हाँ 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 ये वही वाली करंट है। यहाँ तक कि लियोनार्डो दा विंची के लिए भी ऐसे ऐसे बातें, वो एक सीरीज बनी हुई है, वेब सीरीज है, पता नहीं झूठ की सच, उसमें ऐसे ऐसे बातें हैं, ऐसा हुआ था उस समय पर भी। बट यह है कि इन्होंने ये सजेस्ट किया कि देखो करंट जो है हमारी विद्युत धारा जो है वो छोटी छोटी कुछ इकाइयों से बनी हुई है और वो इकाइयां चलती हैं, इसी के कारण करंट है, ऐसा कुछ उन्होंने बताया। अब आगे नहीं पता कि यार क्या क्या नहीं, ये तो हमें आज पता है, उनको नहीं पता था। ये चीज जो गणित मैंने आपको यहां लिख करके दिखाई है उनको कभी नहीं पता थी। फिर कह रहे हैं अठारह सौ चौहत्तर में एक वैज्ञानिक आए, उन्होंने भी थोड़ी पढ़ाई वढ़ाई की, वो बोले कि जी जे स्टोनी नाम था इनका, और इन्होंने कहा कि यार ये जो छोटी सी चीज है ना जो चल सकती है, जिसके कारण विद्युत धारा होती है, इसको इलेक्ट्रॉन नाम देंगे अपन। तो पहली बार इलेक्ट्रॉन शब्द काम में लेने वाला कौन व्यक्ति है? जी जे स्टोनी। ऐसे क्वेश्चन छोटे छोटे कहीं पर बच्चों को you know बताने के लिए रहते हैं कि हाँ ये क्वेश्चन आएगा एग्जाम में, ऐसा कुछ नहीं आता। तो अब बात हो रही है कि इलेक्ट्रॉन की खोज कब हुई, कंफर्म कब हुआ कि हाँ ऐसा है। ये तो चलो फैराडे ने बता दिया, जीजे स्टोनी ने बोल दिया कि वो इलेक्ट्रॉन है, कहाँ है बताओ, दिखाओ मेरे को कहाँ है इलेक्ट्रॉन, कंफर्म कहाँ हुआ, खोज कब हुई? तो खोज करने वाले हैं हमारे डॉल्टन, डॉल्टन है कि सॉरी थॉम्सन है, जे जे थॉम्सन है हमारे। तो ये विसर्जन नलिका प्रयोग हुआ, क्या बोलते हैं इसको हम लोग? विसर्जन नलिका प्रयोग, या इसको बोलेंगे आप डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट। विसर्जन को इंग्लिश में बोलते हैं डिस्चार्ज, डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट। हम्म, क्या है, बड़ा सिंपल सा है, देखो फंडा बहुत सिंपल सा है। तो पहले हमें कैथोड किरण नलिका को समझना पड़ेगा थोड़ा सा। इसको हम लोग बोलते हैं Cathode Ray Tube. ये एकदम नया टॉपिक है आप लोगों के लिए, बस मेरी बातों पे ध्यान देना, सब समझ में आ जाएगा। Cathode ray tube. अब सवाल ये होगा कि क्या आपने ये देखा है कभी Cathode Ray Tube? मैं बोलूंगा हाँ, हो सकता है आज भी देखते हो, हर रोज देखते हो, आपके घर में भी हो, ऐसा हो सकता है। Cathode Ray Tube जो टीवी होता है ना पुराने जमाने का, ऐसे बड़ा वाला पीछे से पीछे से ऐसे लंबी उसके निकली रहती है, वो कैथोड रे ही होती है, Cathode Ray Tube ही होती है वो। ये बस उसका थोड़ा सा सिंप्लीफाइड वर्जन अपन समझेंगे कि कैसे हम इलेक्ट्रॉन को पहली बार पकड़े थे कि हाँ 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 ये रहा ये रहा। तो क्या है, कैथोड किरण नलिका को थोड़ा समझेंगे कि कांच से बनी हुई एक नलिका है हमारे पास में, जिसमें आप लोग देखेंगे कि धातु के दो पतले टुकड़े इलेक्ट्रोड सील किए हुए होते हैं। ब-, बना के दिखाता हूं अभी मैं आप लोगों को, ड्रॉ करते हैं अपन। ये इलेक्ट्रोड उच्च विभव से जुड़े होते हैं तथा कांच की नली में एक निर्वात पंप भी जोड़ करके अपन लोग रखते हैं। ड्रॉ कर लो मेरे साथ में, नीचे वाला स्पेस मैंने ड्रॉ करने के लिए छोड़ा है, बहुत आसान है। देखो ये समझो एक कांच की नलिका है, थोड़ी ज्यादा बड़ी बन गई, हम्म, हम्म, हम्म। ये कंटिन्यू नहीं बनानी चाहिए मेरे को क्योंकि अब मिटानी पड़ेगी तो पूरी मिट जाएगी। <laughs> सही थी वैसे तो।
ठीक है, तो ये क्या है, एक नलकी बना दी अपन ने, कांच की बनी हुई है ये। इसमें हमारे पास में क्या है, इलेक्ट्रोड्स लगे हुए हैं, एक तरफ पॉजिटिव होगा एक तरफ नेगेटिव होगा, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। तो मान लीजिए यहीं पर हमारे पास में बैटरी भी जोड़ दी अपन ने कि इसको पॉजिटिव कंसिडर कर लिया, इसको नेगेटिव, इसको नेगेटिव से जोड़ दिया यहाँ पर हमने, ठीक है, तार से जोड़ दिया इसको अपन लोगों ने। और हम कह रहे हैं कि यहाँ पर हमारे पास में एक क्या है, निर्वात पंप जुड़ा हुआ है। निर्वात पंप का क्या मतलब है कि ये एक ऐसा पंप है जो अंदर की हवा को बाहर निकाल देता है, बाहर खींच सकता है। अब इनके नाम अगर आप देंगे तो ये वाला जो इलेक्ट्रोड है आपके पास में ये कैसा होगा, पॉजिटिव होगा, एनोड होगा, क्योंकि इसको आपने प्लस से जोड़ा हुआ है। ऐसे याद कर सकते हो, positive is anode, positive is anode और नेगेटिव is cathode. इसके लिए शब्द क्या है हमारे पास में, panic, P A, positive is anode, P A positive anode, negative cathode, panic, ऐसे याद रख लो। तो ये क्या है हमारे पास में, कैथोड हमारे पास में। अब यहां पर एक आध कंडीशन बहुत जरूरी है कि भाई देखो हमने क्या बोला, कांच से बनी हुई है, कांच से बनी हुई है, ठीक है सर। धातु के दो पतले टुकड़े, एक धातु का टुकड़ा यहां पर है और एक धातु का टुकड़ा यहां पर है जो इलेक्ट्रोड का काम कर रहा है, जिसको हमने प्लस और माइनस टर्मिनल से रेस्पेक्टिवली जोड़ा हुआ है। ये इलेक्ट्रोड उच्च विभव से जुड़े हुए होते हैं। उच्च विभव का मतलब आप लोग समझते हैं, विभव क्या है हमारे पास में, विभवांतर समझो। जैसे घर पे हमारे 220 वोल्ट आता है, तो वैसे यहां पर एक उच्च विभव है, हो सकता है 1000 वोल्ट भी हो। उच्च विभव मतलब बहुत तेज पॉजिटिव एक तरफ, बहुत तेज नेगेटिव एक तरफ, कि बीच में जो भी चीज आए ना इनके उसके प्लस और माइनस को खींच कर तोड़ ताड़ देवे, बहुत पावरफुल। तो एक उच्च विभव हमको लगाना है यहाँ पर। और फिर हम कह रहे हैं कांच की नली में एक निर्वात पंप भी जुड़ा हुआ होता है। ये निर्वात पंप क्या करता है, इसके अंदर की जितनी भी हम हवा को बाहर निकालना चाहें तो हम निकाल सकते हैं, क्योंकि यहां पर एक कंडीशन होती है कि हमें गैस जो है वो बहुत ही क्या होता है, निम्न दाब पर चाहिए होती है, और उसके अलावा उच्च विभव हमको चाहिए होता है, मतलब प्रेशर हमको बहुत कम चाहिए, गैस हम बहुत कम, एटमॉस्फेयर का जो दाब है वो हमको बहुत कम चाहिए होता है, बहुत कम। अच्छा आगे देखेंगे तो प्रयोग क्या था हमारे पास में, बहुत सिंपल प्रयोग था कि नलिका में गैस के दाब को कम करने पर वह उच्च वोल्टता को लागू करने पर नलिका में कैथोड से एनोड की तरफ विद्युत का प्रवाह आरंभ हो जाता है। बहुत सिंपल सी बात है। मान लीजिए कि ये हमारे पास में वापस से वही स्ट्रक्चर है, तो यहां पर वही हमने हम्म, तो यहां पर ही हमारे पास में एनोड हो गया, ये हमारे पास में कैथोड हो गया। तो देखो क्या है, हम कह रहे हैं नलिका में गैस का दाब कम करना है, ये ध्यान रखना है, ये एसेंशियल कंडीशन है, इसके बिना ये चीज नहीं होती है। दाब को हमें क्या करना है, कम करना है, और उच्च वोल्टता व वोल्टेज जो है, वोल्टता जो है उसको काफी उच्च हमको रखना पड़ता है। ये दो कंडीशंस हमें ध्यान देनी होती है। तो नलिका में कैथोड से एनोड की तरफ विद्युत का प्रवाह आरंभ हो जाता है। तो हम देखते हैं कि यार कैथोड से एनोड की तरफ कुछ फ्लो करता है, कुछ तो मतलब यहां से यहां की तरफ निकलता है। मतलब आप ये देख लो कि इसकी तरफ कुछ अट्रैक्ट हो रहा है। अब वो क्या है, उसी का ही ये है कि ये लोग और थ्योरी देते हैं कि ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। हम्म? ये इस तरफ जो भी है, जो भी चीज है वो फ्लो कर रही है। आप समझे, कैथोड से कुछ निकलने लगता है और एनोड की तरफ जाने लगता है। अब नलिका में प्रवाहित होने वाली किरणों को कैथोड किरणें कहते हैं। किरण की तरह दिख रहा है हमको कि यार कुछ जा रहा है, कुछ जा रहा है, हालांकि हमें दिखता नहीं है। सच बात तो मैं बताऊं आपको, हमें दिखता नहीं आंखों से। आपको कैथोड किरण आंख से कभी नहीं दिखेगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन इतना छोटा है, ऊपर से वो चल रहा है। हाँ मजे ले लो तुम, इलेक्ट्रॉन एक तो इतना छोटा, ऊपर से वो चल रहा है, तुमको दिखेगा बड़ा, तो फिर हमको कैसे पता कि किरण है? तो देखो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, यहीं पर हमने मेंशन भी किया है कि कैथोड किरणों की जांच करने के लिए एनोड के पीछे छिद्र करते हैं और एनोड के पीछे स्फुरदीप्त पदार्थ को लेप लगा देते हैं। क्या मतलब है सुनना, छेद वेद गया खड्डे में, अभी मैं दिखाऊंगा तुम लोगों को। मैं कह रहा हूं इसके पीछे आप क्या करो, स्फुरदीप्त लगाओ। ये समझो यहां पर हमारे पास में कलर लेते हैं अपन, कोई ब्लू ले लेता हूं मैं एक बार के लिए। ये यहां पर इस एनोड के पीछे हमने क्या किया, एक लेप लगाया है, और ये लेप काहे का होता है, ZnS का या ऐसी किसी और चीज का हो सकता है। तो ये है ZnS का लेप, जिसको हम लोग स्फुरदीप्त बोलते हैं। स्फुरदीप्त का क्या मतलब है कि जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन इससे टकराते हैं ना, लाइट होती है, स्पार्क होता है, बुम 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 बुम, चमकने लगता है। वैसे नहीं पता चलेगा आपको कुछ, इसका खुद का कलर भी नहीं दिखेगा आपको, लेकिन जैसे ही इस पे इलेक्ट्रॉन आकर के टकराते हैं तो एक लाइट चमकने लगती है। तो हम क्या करते हैं कि ये जो हमारे पास में धातु का टुकड़ा है ना, इसको खड्डे खड्डे कर देते हैं इसमें, और ये जो हमारे पास में किरणें हैं ये इससे पार होके जब इसको जाके टकराती हैं, क्योंकि स्पीड में आ रही होती हैं, आ तो प्लस की तरफ रही हैं। आप सोचोगे सर वही उसी के चिपक क्यों नहीं गई, नहीं स्पीड में आ रही थी ना, स्पीड में आ रही थी, सामने वो था ही नहीं, निकल गई पार होके धड़ जाके आगे बढ़ गई, तो भिड़ी तो वहां चमक हो गई। फिर तो हमको पता चल गया कि हाँ पकड़ लिया, पकड़ लिया, पकड़ लिया।
समझ गए सारे स्टूडेंट्स इस बात को? तो स्फुरदीप्त पदार्थ हमने यहाँ पर लगा दिया। और यही मैं आपको बताऊं, पुराने जमाने की जो हमारी वो मोटी मोटी टीवियां हैं ना, उनमें यही तो कंसेप्ट है कि पीछे से इलेक्ट्रॉन्स आ आकर के सामने जो हमारी दीवार होती है उस पर टकरा रहे होते हैं, धुड़िम धुड़िम धुड़िम, और उसी से ही पिक्चर क्रिएशन हो रहा है। आप समझो इस बात को, वो जो दिख रहा है ना फिल्म आपको, वो ऐसे ही दिख रही है, वो टेक्नोलॉजी है। तो हम कह रहे हैं जब ये किरणें एनोड के छिद्र में से गुजरकर ZNS की परत पर टकराती हैं तो वहां चमकीला चिन्ह बनाती हैं और हमें वो चमकीला चिन्ह ही दिखाई देता है। अब मैं आपको थोड़ा सा इसको दिखाता हूं, कैसे दिखाएंगे। तो देखो हमारे पास में इंटरनेट पर काफी कुछ सोर्स है, ठीक है। हालांकि काफी कुछ ऐसा भी है जो you know अच्छा कंटेंट है, दूसरे विदेशों के लोगों ने बहुत कुछ अच्छा बना रखा है, लेकिन मैं आपको नहीं दिखा सकता यहाँ पर क्योंकि ना वो कॉपीराइट्स वगैरह ऑनलाइन ऐसे काफ़ी चीज़ सारी चीज़ें रहती हैं, तो वो आप लोग भी खुद से देख सकते हो। लेकिन जैसे अपन यहाँ पर देख रहे हैं डिस्चार्ज ट्यूब, और इसको अपन विकीपीडिया पर देखने वाले हैं। हम्म, या Cathode Ray Tube अपन क्या देखेंगे तो हमें वहां पर देखने को मिल जाएगा। तो गैस डिस्चार्ज ट्यूब इस पेज पे होगा, या फिर Cathode Ray Tube देखेंगे तो उस पे हमें देखने को मिल जाएगा। Cathode Ray Tube देखते हैं अपन यहाँ पर, बहुत शानदार एक है। हम्म, ये देखो इन्होंने टीवी वाला भी दिखा रखा है ना, ये देखो टीवी का ऐसा ही स्ट्रक्चर होता है ना, उसका पीछे इतना बड़ा डब्बा रहता है और आगे यहाँ पर स्क्रीन होती है जिस पर चमक होती है। इसको भी खैर अपन समझेंगे आगे, ये भी है अपने को समझना है। और आपको जो मैं दिखाना चाह रहा हूँ वो कहाँ गया यार, ये देख रहे हो ट्यूब का स्ट्रक्चर इस तरह से भी होता है, या इसको हम लोग क्रुक्स ट्यूब बोलते हैं, क्रुक्स ट्यूब लिख लेते हैं तो मुझे लगता है कि ज़्यादा अच्छे से अपने को रिजल्ट मिलेगा। एक बार मैंने अभी देखा था यार, आप लोगों के लिए निकाल के रखा था, बस पेज का नाम ध्यान से चला गया। एक मिनट, इसको क्रुक्स ट्यूब लिखते हैं अपन। इसी ट्यूब को दरअसल क्रुक नाम के एक वैज्ञानिक ने बनाया था, वो गैसों की पढ़ाई करने के लिए। क्रुक्स ट्यूब, सॉरी, हाँ यही है, शंभो, सॉरी। देखो यहां देखो, ये क्या है हमारे पास में, क्रुक्स ट्यूब है। देख पा रहे हैं आप सारे स्टूडेंट्स? इसमें देखो इन्होंने क्या कर रखा है, ये एक ऐसी ट्यूब है जिसमें आप प्रेशर को कम कर सकते हो, दाब को कम कर सकते हो, उच्च वोल्टता लगा सकते हो। तो यहां पर इन्होंने दाब को मान लो कम कर दिया। यहां पे एक इलेक्ट्रोड है और यहां पर ये दूसरा इलेक्ट्रोड है जिसको यहां से मान लो यहां तक जोड़ा हुआ है। यहाँ ये निर्वात पंप है और ये इलेक्ट्रोड है हमारे पास में। तो एक हमारे पास में एनोड है और एक हमारे पास में कैथोड है। तो इसको कैथोड रखा है और इसको एनोड रखा है। तो होगा क्या कि जैसे ही करंट इसमें उच्च वोल्टता अप्लाई करेंगे तो जो बीच में गैस भरी हुई है ना वो टूटने लग जाएगी, उसमें से इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएंगे। तो इलेक्ट्रॉन जो बाहर निकलेंगे वो यहां से चलेंगे, किसकी तरफ चलेंगे, प्लस की तरफ चलेंगे। इलेक्ट्रॉन माइनस होते हैं, वो प्लस की तरफ चलेंगे, लेकिन उस वक्त उनको कुछ नहीं पता था। ये इंटरेस्टिंग बात है। अब इसके ये इन्होंने लोहे का जो, जो भी धातु का जो इन्होंने बनाया ना कैथोड या एनोड जो बनाया लोहे का या जो भी धातु का है, उसके बीच में देखो कैसे खड्डे बना दिए, ऐसे क्रॉस का निशान बना दिया, उसमें स्पेस छोड़ दी उसमें। तो इसके अलावा इलेक्ट्रॉन्स निकल निकल करके जाकर के पीछे टकराने लग गए। Z N S fluorescent tube जो है हमारा, जो भी हमने उस पर वो लगाया फ्लोरोसेंट, तो आप देखोगे कि इसका शेडो रह गई, जो धातु का जो शेप था ना वो शेडो रह गई, परछाई रह गई। उसके अलावा बाकी जगहों पर हरा हरा हमको इस तरह से दिखने लग जाता है। रास्ते में नहीं दिखता कि क्या जा रहा है, हमें वहां दिखने लग जाता है कि क्या हमें मिल रहा है। अच्छा, इसके अलावा आप देखोगे इसको क्रुक्स ट्यूब कहते हैं, ये भी ध्यान रखना दिमाग में वैसे आप लोग। ये देखो ये ट्यूब का फोटो है हमारे पास में, क्रुक्स ट्यूब का फोटो है। और इसके अलावा ये देखो, ये हमारे पास में एक नॉर्मल जो उसका चित्र बन रहा है हमारे पास में, अलग-अलग गैसों के लिए उन्होंने करके देखा होगा, अलग-अलग तरह से एक्सपेरिमेंट किए गए हैं। फिर इन्होंने, आप एक चीज देखेंगे यहाँ पे चुंबक भी लगा के देखा, ये हम बाद में पढ़ेंगे कि चुंबक लगा के देखा ना तो इलेक्ट्रॉन एक तरफ शिफ्ट हो गए। देखो ये हरा हरा जो कलर है ना वो एक तरफ शिफ्ट हो गया। आप पीछे से देखो, इसको देखो, इधर देखो, ये पूरे में है हरा, एकदम फैला हुआ है प्रॉपर। इस वाले में देखोगे हरा हरा ऊपर शिफ्ट हो गया। अच्छा, चुंबक को पोजीशन चेंज की, हरा हरा नीचे चेंज हो गया। चुंबक को उल्टा कर दिया मान लो, तो हरा हरा नीचे चेंज हो गया। इसका मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन है या ये जो भी कण है, ये यार ये चुंबकीय प्रकृति के हैं। समझ आ रही है सबको? इनकी चुंबकीय भी प्रकृति है कुछ ना कुछ। तो इस तरह से हम लोग पढ़ें तो मजे आएंगे यार, मजे ही मजे, मजे ही मजे। ये क्रुक्स वैज्ञानिक है, ग्लोइंग ट्यूब है ना, गेंड रिनोन ऐसा, तो बहुत कुछ है, चलो बहुत कुछ है। यहाँ देखो अलग अलग तरह की फिर उन्होंने ट्यूब्स वगैरह बनाई, जो भी किया, मजेदार काम किया भाई। तो ये आपको मैंने एक्सप्लेन किया कि किस तरह से कैथोड किरणें जो हैं चल करके जाती हैं, कैथोड से निकलती हैं, तो इसलिए उनको कैथोड किरणें हमने नाम दिया। एनोड से निकलने वाली को एनोड किरणें बोलते हैं, वो भी होती हैं। ये कैथोड किरणें हैं फिलहाल। तो यहां देखें कैथोड किरणों के गुणधर्म। अब ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है कि कैथोड किरणों के गुणधर्म क्या हैं। जैसे मैंने अभी आपको बोला था कि यार चुंबकीय प्रकृति भी होती है। तो यहां आप देखोगे सबसे पहली चीज क्या है, दिशा। तो कैथोड से एनोड की तरफ प्रवाहित होती है। कैथोड किरणें कहां से कहां प्रवाहित होती हैं, कैथोड से एनोड की तरफ प्रवाहित होती हैं। सबसे पहली चीज ये है हमारे पास, पता भी इसीलिए तो कैथोड किरणें नाम दिया है उसको हमने।
और क्योंकि कैथोड नेगेटिव होता है तो इनकी प्रकृति भी ऋणात्मक होनी चाहिए। नेगेटिव से निकल रही है तो नेगेटिव होनी चाहिए ना। तो ये किरणें नहीं दिखती, लेकिन स्फुरदीप्त की उपस्थिति में इनका पता चलता है। उदाहरण CRT TV, cathode ray tube television, cathode ray tube television, CRT monitor, उनको CRT बोलते हैं आज भी, जो बड़े वाले मॉनिटर आते हैं ना उनको CRT ही बोला जाता है। तो हम कह रहे हैं कि ये किरणें नहीं दिखती, लेकिन स्फुरदीप्त पर भिड़ते हैं तो उनका हमको उपस्थिति का पता चलता है, चमक उठती है क्योंकि ये किरणें सीधी दिशा में चलती हैं, दिख रहा है साफ साफ, सीधी दिशा में चलती हैं, लेकिन विद्युत व चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में मुड़ जाती हैं, की उपस्थिति में अपनी दिशा बदलती हैं। तो वैसे तो सीधी चल रही हैं, लेकिन विद्युत क्षेत्र से भी प्रभावित होती है, मतलब विद्युत गुण भी हैं इनके, और चुंबकीय क्षेत्र से भी प्रभावित होती है। चुंबक लगाने पर भी अपनी दिशा चेंज कर देती है, अलग जगह चली जाती है, और विद्युत क्षेत्र लगाने पर भी आसपास में इनके आप प्लस माइनस चार्ज लगा दोगे, वो अपन पढ़ेंगे, वो अपन नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, मंडे को जो क्लास करेंगे उसमें बताऊंगा मैं आपको। तो ये भी चीज यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। इनका व्यवहार ऋणावेशित कणों के व्यवहार जैसा होता है, जिन्हें इलेक्ट्रॉन कहते हैं। तो इनका जो नेचर है वो कैसा है, ऋणावेशित कणों के व्यवहार जैसा होता है, जिन्हें हम फाइनली क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन कहते हैं। मतलब ये इलेक्ट्रॉनों से बनी हुई किरणें हैं। मोटी मोटी बात ये है, मोटी मोटी बात ये है प्यारे स्टूडेंट्स। कैथोड किरणों के लक्षण कैथोड किरण नलिका में उपस्थित गैस व इलेक्ट्रोडों के पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर नहीं करते। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझें इस बात को। हम कह रहे हैं कि कैथोड किरणों के जो लक्षण है ना, वो किरण नलिका में उपस्थित गैस व इलेक्ट्रोडों के पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर नहीं करते। आप इलेक्ट्रोड का प-, जो पदार्थ है ना, वो कोई सी भी धातु ले लो, जो लेना ले लो आपको, और जो भी गैस आपको भरनी है उस ट्यूब में, जो भरनी है भर लो, आपकी मर्जी पड़े जो भर लो, लेकिन इनके गुण चेंज नहीं हो रहे। मतलब जो कण है, जो अवपरमाण्विक कण है, जो इलेक्ट्रॉन है, ये सब में सेम है। भले ही वो आपने सोडियम लिया, आपने मैग्नीशियम लिया, सोना लिया, चांदी लिया, तांबा लिया, पीतल लिया, जो लेना है ले लो। कहने का मतलब यह है, जिंक लिया आपने, जो लेना है ले लो, जो गैस उसमें आपको भरनी है भर लो, डिस्चार्ज ट्यूब में आपको सेम ही चीज देखने को मिल रही है, सेम चीज देखने को मिल रही है। क्या मतलब है इसका कि सब में सेम कोई कण है यार, सबके परमाणुओं में सेम कोई कण है जो परमाणु से बाहर निकलने की ताकत रखता है। यही मतलब हुआ भाई। परमाणु तो अगर जा रहा होता, परमाणु खुद ही जा रहा होता तो तो फिर हर केस में अलग हो जाना चाहिए था। जिंक का परमाणु अलग होगा, सोने का अलग होगा, चांदी का अलग होगा, गुण अलग होंगे उनके। लेकिन यहां ऐसा नहीं है, सब में सब कुछ सेम देखने को मिल रहा है। तो हमने कहा कि नहीं, इसका मतलब परमाणु में कुछ ऐसा है जो सब में, सारे परमाणुओं में है, सब में सेम है, उसका प्रॉपर्टी सब में सेम है, जिसको हम इलेक्ट्रॉन नाम दे रहे हैं, और उसी से ही जो है ये हमारी कैथोड किरण बन रही है।
लास्ट हमने कहा कि अच्छा ठीक है, निष्कर्ष की बात करते हैं। तो निष्कर्ष क्या है? इलेक्ट्रॉन परमाणुओं के मूल घटक हैं। परमाणुओं में मूल रूप से इलेक्ट्रॉन पाया जाता है, इलेक्ट्रॉन मिलता है, उसका मूल घटक है। तो ये यहाँ पर देखो बिल्ड हुई कि परमाणु क्या होता है, परमाणु अविभाज्य है, परमाणु अविभाज्य है। अब बोला कि नहीं इलेक्ट्रॉन है उसमें, और यार अब इलेक्ट्रॉन तो बाहर भी जा सकता है, बोले अब कैसे अविभाज्य हुआ आपका परमाणु? तो ऐसे चलते चलते, अच्छा बड़ा निष्कर्ष क्या है कि परमाणु जो है ना वो छोटे छोटे कणों से मिलकर के बना हुआ है, जिनको हम लोग अवपरमाण्विक कण या सब एटॉमिक पार्टिकल्स बोलते हैं, जिनमें से मेन मेन हमारे पास में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन है। और भी होते हैं कुछ एक और भी होते हैं हमारे पास में, लेकिन हाँ मुख्य रूप से आप देखोगे तो यही होते हैं। समझ गए क्या सारे स्टूडेंट्स? बोले क्लियर है सबको? सिंपल एकदम बढ़िया मक्खन मलाई मार के टॉपिक। अच्छा परमाणु का थॉमसन मॉडल, अरे बच्चों वाला मॉडल है, इसको खत्म करते हैं, पांच मिनट में खत्म करेंगे इसको। तो थॉमसन मॉडल क्या है? थॉमसन, जे थॉमसन भाई साहब बैठे थे एक दिन ऐसे, स्कूल टीचर थे जे थॉमसन, पता है आपको? स्कूल टीचर थे। तो इन्होंने कहा कि मेरे हिसाब से जो परमाणु है ना वो क्या है, एक तरबूज के जैसा है, एक गोलाकार है हमारे पास में से बड़ा सा, उसमें लाल लाल भी है कुछ हिस्सा, उसमें काला काला भी है, मतलब लाल काला नहीं बोले वो एग्जैक्टली, वो बोले कि मेरे हिसाब से परमाणु में दो ही चीजें हैं, एक तो धनावेश है और एक ऋणावेश है, उसी पर दुनिया टिकी हुई है, अच्छाई है और एक बुराई है, उसी पर दुनिया टिकी हुई है। हालांकि अच्छाई बुराई की तरह नहीं देखना उसको, एक प्लस एक माइनस है, बस ये दोनों हैं, बैलेंस करके बैठे हुए हैं एक दूसरे को। तो बोला प्लस वाले जो हैं वो तरबूज में लाल जैसे कलर होता है ना जो खाते हैं हम हिस्सा, उसकी तरफ फैला हुआ है, और जो काला वाला है वो बीज जो है सारे के सारे वो इलेक्ट्रॉन की तरफ फैले हुए हैं, उसमें नेगेटिव वाले की तरफ फैले हुए हैं। ये दोनों इस तरह से फैले हुए हैं कि परमाणु उदासीन है। यही सबसे बड़ी बात आप कह सकते हो कि इनकी है, इनके मॉडल की, कि परमाणु कैसा है, न्यूट्रल इन नेचर है, उदासीन है, जितने उसमें प्लस आवेश है उतना ही उसमें माइनस आवेश है। ये सबसे बड़ी बात है, आप इनकी कंसिडर करेंगे, सब जने अपने मन में इसको रखेंगे। तो परमाणु एक समान आवेशित गोला होता है, सबसे पहली बात। फिर हम कह रहे हैं इसमें धनावेश समान रूप से वितरित रहता है, इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन इस प्रकार स्थित होते हैं कि उससे स्थायी स्थिर वैद्युत व्यवस्था प्राप्त होती है। स्थायी स्थिर वैद्युत व्यवस्था का मतलब यही है कि वो न्यूट्रलाइज कर देते हैं एक दूसरे को। स्थायी है, स्थायित्व। अगर आयन होते हैं तो वो स्थायित्व नहीं होते, प्लस ज्यादा है या माइनस ज्यादा है तो स्थायी नहीं होता। ये कह रहा है कि वो एक स्थायी, उसको स्थायित्व प्राप्त करने में सहायता करता है, इस तरह से उसकी एक व्यवस्था है। फिर बोला कि इसमें धनावेश को पुडिंग या तरबूज के समान माना गया, तरबूज मतलब लाल हिस्सा जो हम खाते हैं ना वो, और कह रहे हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन क्रमशः प्लम या फिर बीज जो होते हैं ना उसकी तरह उपस्थित होते हैं। इनके मॉडल को क्रिसमस चेरी केक भी बोला, पता नहीं क्या क्या इन्होंने नाम दिए। देखो ना, plum pudding model, raisin pudding model, तरबूज मॉडल, थॉमसन मॉडल, पता नहीं क्या क्या तो नाम दे दिए। इसमें परमाणु का द्रव्यमान पूरे परमाणु में फैला हुआ है, द्रव्यमान जो है वो पूरे परमाणु फैला हुआ है, लेकिन रदरफोर्ड भाई साहब का जो एक्सपेरिमेंट आया उनने इसको गलत साबित कर दिया। तो इनके हिसाब से बहुत सिंपल है कि हमारा परमाणु है मान लीजिए, तरबूज है, तरबूज पूरा, चलो ग्रीन से बनाते हैं, तरबूज ग्रीन है ना बाहर से, ये लो मान लो ये परमाणु है इनके हिसाब से। और इसमें क्या है, बीज है हमारे पास में काले रंग के। अब काला रंग दिखेगा नहीं आप लोगों को तो सफेद बना लेते हैं। ये बीच बीच में बीज है हमारे पास में, बीज। हम काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं, हम तेरे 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 चाहने वाले हैं, हम काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं। समझ गए सारे? ये क्या है इनके हिसाब से इलेक्ट्रॉन्स है, और जो बाकी हिस्सा है हमारे पास में वो क्या है, सारा का सारा प्रोटॉन्स का या पॉजिटिव जो भी चीज़ है उसका हिस्सा है। तो इसको तो मेरे को मार्क करने की भी जरूरत नहीं है, ये धनात्मक इसका जो है भाग है, धनात्मक भाग। क्लियर हो गया क्या सारे स्टूडेंट्स को? ये इनका मॉडल था जो फ्लॉप हो गया, मामला ही फ्लॉप हो गया। लेकिन पढ़ा बहुत सालों तक ये पढ़ते रहे कि हाँ ऐसा होता है, ऐसा होता है, ऐसा होता है। तो सारे स्टूडेंट्स देखो इतना गुस्से में यहाँ पर भेजे, नितिन यादव कह रहा सर गुड इवनिंग सर, ऐसे लाल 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 गुस्से वाले, न्यू स्टूडेंट प्लीज नाम ले लो, नहीं तो नहीं तो आपके घर के बाहर जो हेडपंप लगा हुआ है ना आकर के उसको उखाड़ दूंगा मैं, <laughs> ऐसा लग रहा है मेरे को। चलो कोई बात नहीं स्टूडेंट्स, तो आज की क्लास में इतना रखा है अपन ने कि हमने क्या क्या पढ़ा, हमने हमने मोटा मोटा जो पढ़ा है वो देख लेना, रिवाइज करना बहुत जरूरी है। Keep this in your mind, notes में से करो, आप कॉपी में लिख रहे हो उससे करो, किताब में से पढ़ करके करो, वो आपके ऊपर है। लेकिन रिवीजन जब तक नहीं करोगे इलेवन ट्वेल्थ में सफल होने की संभावना कम होती है। सफल होने का मतलब मेरा केवल पास होने से नहीं है, अच्छे अंक लाना, अच्छे से टॉपिक समझ में आना, अच्छा रैंक होल्ड करना, इसके लिए फिर आपको you will have to revise again and again. तो यहाँ पर हमने आज की क्लास में देखा कि कैसे पुरानी धारणाएं थोड़ी गलत साबित हुई, पर जो डाल्टन का परमाणु सिद्धांत है उस पर भी सवाल खड़ा हो गया कि भाई परमाणु के तो टुकड़े हो सकते हैं, परमाणु में तो अलग-अलग चीज़ें होती हैं हमारे पास में। या फिर और हमने देखा कि फिर कैथोड किरण प्रयोग क्या था, इलेक्ट्रॉन की खोज कैसे हुई। फिर हमने अभी एक बार थॉमसन का परमाणु मॉडल देखा। अब हम आगे की क्लासेस में देखने वाले हैं कि यार इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान और उसका आवेश की चर्चा कैसे हुई, ज्ञात कैसे किया, मिलिकन का तेल बूंद का प्रयोग क्या था, या फिर जो अनुपात निकालने का प्रोसेस था कि इलेक्ट्रॉन का आवेश का और उसके द्रव्यमान का अनुपात किस तरह से हम लोगों ने कैलकुलेट किया। तो इस तरह से कुछ कुछ टॉपिक्स हैं हमारे पास में। फिर उसके बाद जो परमाणु मॉडल्स हैं उन पे चलेंगे, फिर उनमें भी हम देखेंगे कि किस तरह से हमारे पास में अलग-अलग सीरीज हैं, या फिर लास्ट में आते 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 इलेक्ट्रॉन का या परमाणु का जो है हम क्वांटम यांत्रिकी मॉडल की बात करेंगे। तो students bye bye, take care, thank you so much यार, अच्छा लगा आप लोगों से मिलकर के। बस जीतू भैया आने वाले हैं अब आपकी क्लास में। बस मैं आपसे ही चाह रहा हूं कि लेट नहीं हुई है, आप सब इस वीडियो को जितना वायरल कर सकते हैं करें, अपने दोस्तों तक भेजें जो भी आपके फ्रेंड्स पढ़ रहे हैं इलेवेंथ क्लास में, और मंडे की क्लास में वो सारे यहाँ पर हों अपने साथ में। ये एक आप हमारी हेल्प कर सकते हैं तो बड़ी मेहरबानी होगी। तो bye bye students, good night, take care.